तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों, आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि पुरुषोत्तम मास चल रहा है, जिसे अधिक मास के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही में सावन का महा पवित्र माह भी चल रहा है। पुरुषोत्तम मास और सावन के पवित्र मास में यदि आप माता तुलसी के समक्ष इस एक छोटे से उपाय को गुरुवार के दिन यानी कि तीस तीन अगस्त गुरुवार को कर लेते हैं तो श्री हरि विष्णु की कृपा से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। आप सभी जानते हैं कि श्री हरि विष्णु को तुलसी दल अति प्रिय होता है और माता तुलसी जिस भी घर में विराजमान होती है उस घर में कोई भी नकारात्मक ऊर्जा कभी प्रवेश नहीं कर पाती है। यदि आपके जीवन में भी कष्ट चल रहा है, दुख है, तकलीफ है, ऐसा लग रहा है कि आपके घर में बहुत अधिक नजर लग चुकी है, कोई भी कार्य करते हैं और वह अटक जाता है, पैसों की उधारी बहुत अधिक बढ़ चुकी है, तो तुलसी की जड़ में मात्र आपको एक छोटी सी चीज डाल देनी है जो कि हर घर की रसोई घर में मौजूद होती है। तो वही चीज आपको डाल देनी है और माता तुलसी की कृपा से माता लक्ष्मी आपके घर में इतना धन देगी कि आप संभाल नहीं पाएंगे। चलिए जानते हैं कौन सी चीज है। सबसे पहले तो सुबह के समय या दिन भर में कभी भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, पर आपको क्या करना है, थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है। जी हाँ, थोड़ा सा कच्चा दूध आपको अपनी, जब सुबह आप माता तुलसी का पूजन करेंगे, जल अर्पित करेंगे, तो थोड़ा सा कच्चा दूध आपको माता तुलसी के जड़ में डाल देना है और तुलसी में आपको लाल कलावा बांध देना है अपनी कामना को कर कर। उसी के साथ में पांच साबुत लौंग, जी हाँ, लौंग नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करती हैं, इसलिए पांच साबुत लौंग आपको ले लेनी है और पांच साबुत लौंग फूल वाले लौंग को तुलसी में थोड़ी सी मिट्टी हटाकर आपको गाड़ देना है। ऐसा करने से क्या होगा, आपके घर में जो बुरी नजर लगी है वह समाप्त हो जाएगी और घर में वातावरण शुद्ध होगा, सकारात्मक होगा। इस उपाय को आप गुरुवार के दिन अवश्य करें। श्री हरि विष्णु का दिन होता है, आपको कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी। माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर स्थायी रूप से घर में वास करेंगी। धन्यवाद दर्शकों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।